हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज 14 मई VC में जो दिशा निर्देश मिले हैं शिक्षकों के लिए, उनके बारे में महेंद्र पांडे जी ने स्पष्ट किया है, जो आप देख सकते हैं। नंबर एक बात, जो शिक्षक कंटेनमेंट जोन अर्थात कर्फ्यू ग्रस्त क्षेत्र में रहते हैं, उन्हें ग्रीष्म अवकाश के दौरान ड्यूटी से मुक्त रखा जावे। उक्त शिक्षकों को ई पास हेतु आवेदन अस्वीकृत होने का प्रमाण प्रस्तुत करना होगा। नंबर दो, जिन शिक्षकों की कोविड उन्नीस में अब तक ड्यूटी नहीं लगी है, उन शिक्षकों की प्राथमिकता से ड्यूटी लगाई जाए। नंबर तीन, जिन शिक्षकों की पहले ड्यूटी नहीं लगी हुई थी एवं मुख्यालय पर उपस्थित हैं तो स्थानीय पुरुष शिक्षक की प्राथमिकता से ड्यूटी लगाई जाए और महिला शिक्षक जो अन्य जिलों से हैं उन्हें यथासंभव ड्यूटी से मुक्त रखा जावे। एकल महिला का अर्थ अविवाहित से है। नंबर चार, जिन शिक्षकों की पूर्व में ड्यूटी नहीं लगी है एवं जो मुख्यालय से बाहर हैं तो विशेष श्रेणी के शिक्षकों को छोड़कर उनकी ड्यूटी लगाई जाए। नंबर पाँच, आवश्यकता पड़ने पर अन्य पीओ क्षेत्र के शिक्षकों की ड्यूटी भी लगाई जा सकती है। नंबर छः, जिन शिक्षकों की ग्रीष्म अवकाश के दौरान ड्यूटी लगाई जानी है, ऐसे शिक्षकों को सूचीबद्ध करके समस्त मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी कल ही संबंधित उपखंड अधिकारी एवं अधो हस्ताक्षरकर्ता को अनिवार्य रूप से उपलब्ध करावें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मित्रों, सभी को एक समान ही निर्देश मिले हैं, सभी एक जैसे निर्देश जारी करेंगे। जानकारी के लिए जोधपुर जड़ी के निर्देश पढ़ लेवें। महेंद्र पांडे महामंत्री, तो इन्होंने स्पष्टीकरण दिया है जो आज 14 मई को VC हुई है समस्त शिक्षकों के लिए जो कि राजकीय सेवा में कार्यरत हैं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।